क्या आप जानते हैं Monkey pox के बारे में? क्या आप जानते हैं Monkey pox कैसे फैलता है? क्या आप जानते हैं Monkey pox सबसे पहले कहाँ पाया गया था? नहीं तो घबराइए नहीं, आज मैं इसके बारे में सारी जानकारी दूंगा और साथ में इसके सिम्टम्स, काउज और ट्रीटमेंट के बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो मैं हूं Bhanu pratap, स्वागत है आपका मेरे youtube channel में। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले what is monkey pox, क्या होता है Monkey pox। तो Monkey pox एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलता है। इसका सबसे पहला केस अफ्रीका में देखा गया था और यह फैलकर ग्यारह देशों में पहुंच चुका है। लेकिन घबराने की बात नहीं है, हमारे इंडिया में आज तक एक भी केसेस ट्रैक नहीं किए गए हैं। इस डिजीज को हो जाने के बाद बहुत तेज़ बुखार आता है, बुखार के साथ पूरे शरीर में दर्द रहता है, लिम्फ नोड्स में सूजन आ जाती है और पूरे शरीर में छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं जो कि chechack या तो small pox की तरह ही दिखाई देते हैं और उसी को हम Monkey pox कहते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। तो इस डिजीज़ का टाइम पीरियड छः से तेरह दिनों का होता है और यह कभी-कभी इक्कीस दिनों तक भी रहता है। यह डिजीज़ अगर किसी को हो जाता है तो सबसे पहले तेज़ बुखार होता है, पूरे शरीर में दर्द रहता है, सिर दर्द होता है, लिम्फ नोड्स में सूजन आ जाती है, पीठ में अकड़न आती है और पूरे शरीर पे छोटे-छोटे दाने निकल जाते हैं जो कि chechack या तो small pox की तरह ही दिखाई देते हैं। तो इसके सिम्टम्स के बारे में तो हमने जान लिया, अब चलिए जानते हैं इसके काउज के बारे में कि क्या काउज है जिसके कारण यह समस्या किसी को भी परेशान करती है। तो जैसा कि हम सभी जान ही चुके हैं कि Monkey pox एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलता है। तो अफ्रीका में कुछ जानवर पाए जाते हैं, उन्हीं जानवरों से यह फैलता है। तो कुछ जानवर जैसे कि गिलहरी, डर्मी, छोटे-छोटे चूहे और ऐसा भी कहा जाता है कि बंदरों से भी फैलता है। अगर कोई जानवर किसी आदमी को काट लेता है और उसे Monkey pox हो जाता है और आप उसके संपर्क में जाते हैं तो यह डिजीज आपको भी हो सकता है। तो हमने तो इसके काउच के बारे में जान लिया, अब चलिए जानते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो ऐसा कहा जाता है ऑल ओवर वर्ल्ड में कि इसका ट्रीटमेंट है ही नहीं, लेकिन एलोपैथिक डॉक्टर कुछ ऐसा करते हैं कि chechack या small pox का जो वैक्सीन होता है उसी को देते हैं और उससे पेशेंट अस्सी परसेंट तक रिकवर कर जाता है। लेकिन ये तो हुआ एक पहलू एलोपैथ का, लेकिन हमारे होम्योपैथ में कुछ ऐसे medicine है जिसको कि रोग के पहले या रोग के बाद भी दिया जाए तो पेशेंट हंड्रेड परसेंट रिकवर कर सकता है। तो पहली medicine है वैरियोलिनम दो सौ नंबर, जो कि अगर एडल्ट हैं तो उसे दो दो बूंद सुबह शाम दिया जाना चाहिए तीन दिन लगातार, और अगर बच्चा है तो उसे दो दो बूंद सुबह शाम दिया जाना चाहिए तीन दिन लगातार। और अगर आपको डिजीज हो गया है, ये तो वैक्सीन के तौर पे काम करेगा वैरियोलिनम, लेकिन अगर आपको डिजीज हो गया है तब क्या करें, तो भी होम्योपैथ की चार medicine है जो कि बहुत ही इफेक्टिव काम करती है।
पहली MEDICINE है एकोनाइट 200 नंबर, जो कि दो दो बूंद तीन बार आपको देना है। अगर बहुत ज़्यादा फीवर है, पूरे शरीर में दर्द है तो इसे दें। दूसरी MEDICINE है आर्सेनिक एल्ब 200 नंबर, जो कि रात में 12 बजे के बाद आपका रोग बढ़ता है, फीवर बहुत तेज़ आता आ जाता है, बहुत ज़्यादा बेचैनी होता है, प्यास बहुत ज़्यादा लगता है, तो आर्सेनिक एल्ब का प्रयोग करें। तीसरी MEDICINE है बेलाडोना 200 नंबर, जो कि पूरे शरीर पे छोटे छोटे दाने निकल गए हैं और उस दानों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तनतनाहट होती है, तो इसे दो दो बूंद तीन बार लगातार दें। चौथी MEDICINE है कली कली सल्फ्यूरिकम, जो कि ये भी 200 नंबर पोटेंसी में ही लेना है। और अगर आपके शरीर में छोटे छोटे दाने पक कर के फूट गए हैं और वह सूख नहीं रहा तो इसे दो दो बूंद तीन बार लें। तो आशा करता हूं कि यह चारों MEDICINE का प्रयोग आप एक बार ज़रूर करेंगे और chechack या small pox की समस्या से निजात पाएंगे। तो एक ज़रूरी नोटिफिकेशन है कि अगर आपको यह MEDICINE चाहिए तो मुझे आप ऊपर दिए गए नंबर पर कॉल करें, मैं आपको यह MEDICINE डिलीवर करवा दूंगा, वो भी मार्केट से सस्ते रेट में। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। और वीडियो से कोई रिलेटेड क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तब तक के लिए धन्यवाद।